अगर मैं आपसे कहूँ कि जो ice cream आप खा रहे हो एक्चुअल में वो ice cream है ही नहीं। आप कहोगे क्या बात करता है यार, मैंने खाई है, मुझको पता है कि वो ice cream है। तो चलिए इसके इसको थोड़ा डिटेल में समझते हैं। देखिए, ice cream सिर्फ उन्हीं प्रोडक्ट्स पे लिखा जा सकता है जो दूध या दूध से रिलेटेड प्रोडक्ट से बनी हो, जैसे कि Amul की ice cream. वहीं पे ice cream जैसे दिखने वाले जो दूसरे प्रोडक्ट्स हैं उनको FrozenDesserts कहा जाता है, क्योंकि इसमें VegetableOil यूज़ किया जाता है। कुछ समय पहले तक दोनों पे ही ice cream लिखा जाता था और ये बात ना Amul को बिल्कुल पसंद नहीं आई, इसलिए उन्होंने ऐड चलाना शुरू किया जिसमें उन्होंने खुद को रियल ice cream बताया और बाकी सबको FrozenDesserts बताया और बोला कि इसमें ना VegetableOil है। फिर ये मामला कोर्ट में जा पहुंचा। फिर कोर्ट ने Amul को कहा कि देखिए, आप ना किसी और के प्रोडक्ट की ऐसे बेइज्जती नहीं कर सकते हो क्योंकि दोनों खाने के लिए परफेक्टली सेफ है। पर कोर्ट ने यह भी माना कि जो milk और milk रिलेटेड प्रोडक्ट से बना होगा उसी पे सिर्फ ice cream लिखा जाएगा और जिसमें VegetableOil है उस पर FrozenDesserts लिखना कंपलसरी हो।